जब satellite की मदद से नासा के वैज्ञानिकों ने Kailash parvat को देखा तो हर कोई दंग रह गया। क्यों Kailash parvat पर आज तक कोई भी चढ़ाई नहीं कर पाया? क्यों कोई हेलीकॉप्टर या हवाई जहाज़ भी Kailash parvat के नज़दीक नहीं जा सकता? Kailash parvat पर चढ़ने पर आखिर क्यों लगा दी गई है रोक? जानने के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। Kailash parvat रहस्यों से भरा पड़ा है। इसे पूरी दुनिया का सबसे रहस्यमयी पर्वत माना जाता है। ये भगवान शिव का निवास स्थान माना जाता है और कहा जाता है कि देवों के देव महादेव आज भी अपने पूरे परिवार के साथ इस पर्वत पर विराजमान है। मनुष्य, जानवर, देवी देवताओं से लेकर राक्षस तक हर कोई भगवान शिव की आराधना करता है। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि Kailash parvat की चारों दिशाएँ कीमती रत्नों से बनी हुई है, जिसमें स्फटिक, माणिक, सोना और नीलम शामिल है। ये पर्वत सिर्फ़ हिंदू धर्म में ही नहीं, बल्कि बौद्ध और जैन धर्म में भी पवित्र माना जाता है। बौद्ध धर्म के अनुसार ये जगह भगवान बुद्ध के एक अवतार का निवास स्थान है। तो वहीं जैन धर्म के अनुसार प्रथम तीर्थंकर भगवान ऋषभ देव को भी यहीं से निर्वाण की प्राप्ति हुई थी और जैन अनुयायी इस जगह को अष्टापद के नाम से जानते हैं। इस पर्वत से ब्रह्मपुत्रा, सतलुज, घाघरा और सिंधु जैसी नदियाँ निकलती हैं। मानसरोवर लेक और राक्षसतल झील भी Kailash parvat के छोरों पर मौजूद है। आज तक ना जाने कितने लोगों ने Kailash parvat पर चढ़ाई करने की कोशिश की है, लेकिन एक भी पर्वतारोही इसमें सफल नहीं हो पाया है। Kailash parvat की ऊंचाई माउंट एवरेस्ट से 2200 मीटर कम है, लेकिन इसके बावजूद माउंट एवरेस्ट की चोटी पर आज तक 6000 से अधिक लोग चढ़ाई कर चुके हैं। लेकिन Kailash parvat की चोटी अभी तक इंसानों से अछूती है। माना जाता है कि Kailash parvat पर चढ़ाई करना पूरी तरह से असंभव है और कुछ दिव्य अलौकिक शक्तियाँ इस पर्वत को संरक्षित करती है। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि कलयुग के मनुष्यों में इतना सामर्थ्य नहीं है कि वे इस पर्वत की चढ़ाई कर सके, जो शारीरिक, मानसिक एवं आत्मिक रूप से पूरी तरह पवित्र है, जिसका मन शुद्ध है, केवल वही व्यक्ति इस पर्वत की चढ़ाई कर सकता है। और आज के समय में ऐसे आध्यात्मिक लोग मौजूद नहीं है। बीसवीं शताब्दी के दौरान अनेक लोगों ने इस पर्वत की चढ़ाई करने की कोशिश की है। वे लोग इसमें सफल तो नहीं हो पाए, लेकिन यहाँ से वापस आने के बाद उन लोगों ने जो बातें बताई, उन पर यकीन करना बहुत मुश्किल है। लोगों ने बताया कि इस पर्वत का मौसम कभी भी बदल जाता है, आंधी तूफ़ान चलने लगते हैं, हिमस्खलन होने लगते हैं। पर्वत पर चढ़ते वक्त मन बहुत भारी हो जाता है, दिल तेज़ी के साथ धड़कने लगता है, घबराहट होने लगती है और अंदर से आवाज़ आती है कि आगे नहीं बढ़ना और यहीं से वापस लौट जाएँ। ऐसा दावा एक दो लोग नहीं बल्कि अब तक कई लोग कर चुके हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में चीन ने जापान के साथ सत्रह लोगों की एक टीम तैयार की थी और उन्हें इस पर्वत की चढ़ाई की इजाज़त दी गई, लेकिन हिमस्खलन के कारण उन सभी लोगों की मौत हो गई। एक बार कुछ पर्वतारोही इस पर्वत पर चढ़ाई के लिए निकले थे, लेकिन आठ दिन में ही वे वापस आ गए और जब वे लोग वापस आए तो उन सभी की आँखें अंदर धंस गई। नाखून और बाल बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे और चेहरे से भी वे बूढ़े लगने लगे थे। ऐसा लग रहा था मानो वे कई सालों बाद वापस आए हैं।
कहा जाता है कि Kailash parvat पर समय बहुत तेज़ी से बीतता है। यहाँ ना तो घड़ी काम करती है और ना ही कंपास। कई असफल प्रयासों के बाद चीन ने सन उन्नीस सौ छियानवे में हेलीकॉप्टर की मदद से Kailash parvat की चोटी पर पहुँचने की कोशिश की। हेलीकॉप्टर में सवार लोगों ने बताया कि Kailash parvat पर बहुत ज़्यादा एवलांसेस हो रहे थे। भयंकर तूफ़ान आया हुआ था। अचानक तेज बर्फबारी शुरू हो गई। वे दिशा भटकने लगे। उनके हेलीकॉप्टर के इंजन में खराबी आने लगी। रडार और नेविगेशन ने भी काम करना बंद कर दिया और यहाँ तक कि फ्यूल मीटर भी ठप पड़ गया। इसीलिए हेलीकॉप्टर वहाँ से वापस लौट गया। साल 2001 में चीन ने अंतिम बार स्पेन और रूस के रिसर्चर्स और पर्वतारोहियों के साथ Kailash parvat पर चढ़ने की कोशिश की थी। उन्होंने ऊपर तक पहुँचने का सीधा रास्ता खोज लिया था, लेकिन बीच रास्ते में मौसम ने अचानक करवट ले ली और उन सभी लोगों को वापस लौटना पड़ गया। सभी ने बताया कि ऊपर चढ़ते चढ़ते उनका हृदय परिवर्तन हो गया और अंदर से आवाज़ आने लगी कि उन्हें आगे नहीं जाना चाहिए। साल 2001 के बाद चीन ने इस पर्वत की चढ़ाई पर रोक लगा दी, लेकिन साल 2004 में रूस के एक व्यक्ति अपने बेटे के साथ पर्वत पर चढ़ने के लिए अवैध तरीके से पहुँचे। उन्होंने पर्वत की पास ही के नीचे एक कैंप लगाया। इस दौरान उन बाप बेटे ने देखा कि अचानक आसमान से कुछ लाइट के गोले गिर रहे हैं। वे काफ़ी चमकदार थे और साथ ही स्वास्तिक के चिन्ह की आकृति भी उन्हें नज़र आई। एक और वैज्ञानिकों ने Kailash parvat पर काफ़ी रिसर्च की। उन्होंने अपनी किताब में बताया कि Kailash parvat प्राकृतिक नहीं है, बल्कि इसे इंसानों द्वारा या फिर किसी अदृश्य शक्ति द्वारा बनाया गया है। ये दिखने में किसी पिरामिड जैसा नज़र आता है। वैज्ञानिक ये भी दावा कर चुके हैं कि 10 करोड़ साल पहले इस स्थान पर एक समुद्र हुआ करता था। ये भी कहा जाता है कि इस पर्वत के पास डमरू और ओम की ध्वनि सुनाई देती है। लोग Kailash parvat को एक विशाल शिवलिंग के आकार का भी मानते हैं। आपको बता दें कि इतिहास में एक व्यक्ति ऐसे हुए हैं जो Kailash parvat पर चढ़ने में सफल रहे। बौद्ध भिक्षु मिलारेपा ने ग्यारहवीं शताब्दी के अंतिम दशक में Kailash parvat की चढ़ाई की। उसके बाद से लेकर आज तक कोई भी Kailash parvat को फतेह नहीं कर पाया। साल 2015 में नासा ने satellite और गूगल अर्थ की मदद से Kailash parvat को देखने की कोशिश की। इस दौरान उन्होंने कुछ ऐसा देखा जिसे देखकर हर कोई हैरान हो गया। नासा ने देखा कि Kailash parvat पर भगवान शिव स्वयं साक्षात रूप से विराजमान है और इसकी satellite तस्वीरें भी नासा ने जारी की थी। Kailash parvat की इन तस्वीरों में भगवान शिव की आकृति साफ साफ नज़र आ रही है। भगवान शिव ध्यान मुद्रा में बैठे हुए हैं। ये सभी तस्वीरें आप खुद भी देख सकते हैं। गूगल अर्थ पर Kailash parvat वाली जगह पर यदि आप जूम करेंगे तो इस जगह की आकृति ही नज़र आएँगी। इन सभी बातों से स्पष्ट है कि Kailash parvat कोई साधारण पर्वत नहीं है। यहाँ पर अलौकिक शक्तियाँ मौजूद है। इसी प्रकार Kailash parvat पर और भी कई रहस्य छिपे हुए हैं, जिनके बारे में इंसानों को जानकारी नहीं है। Kailash parvat से सात प्रकार की रोशनी निकलती है। इस पर्वत का आकार और रंग भी बदलता रहता है। ऐसी ही कई बातें हैं जो इसे और भी ज़्यादा रहस्यमयी बनाती है। उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। Kailash parvat को लेकर आपकी क्या राय है और क्या इंसान भविष्य में कभी इस पर्वत पर चढ़ पाएगा? इस बारे में अपने विचार कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।